हेलो दोस्तों, नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम रोज़ की तरह आज भी आपके लिए लेकर आए हैं करंट अफेयर। साथियों, सत्ताईस जून की करंट अफेयर लेकर आए हैं और करंट अफेयर हम सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, भावी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो जल्दी जल्दी साथियों करंट वीडियो को आप शेयर कर दीजिए, ठीक है, करंट वीडियो को शेयर कर दीजिए। और आज सत्ताईस जून की जो करंट अफेयर है साथियों, उसकी शुरुआत करने से पहले आज के सुविचार की बात करते हैं। तो आज का सुविचार है, ठीक है साथियों, ये है अपना आज का सुविचार, मौन। ठीक है, मौन और मुस्कान। तो मौन और मुस्कान दोनों का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है साथियों, मौन और मुस्कान दोनों का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आपकी मौन जो है साथियों, मौन मौन है वो रक्षा कवच है, ठीक है, मौन है वो रक्षा कवच है, तो मुस्कान है वो स्वागत द्वार है, ठीक है, मौन है वो रक्षा कवच है, तो स्वागत है वो द्वार है, ठीक है साथियों, स्माइल जो आपकी है वो स्वागत द्वार है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप इस विचार को समझेंगे। जल्दी जल्दी आप करंट वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो शुरुआत करते हैं अपने सत्ताईस जून की पहली करंट को साथियों तो लेकर। तो पहली करंट जो अपनी है वो है अंतर्राष्ट्रीय M S M E S दिवस सत्ताईस जून, ठीक है। तो सूक्ष्म और लघु माध्यम उद्यम M S M E S दिवस हर साल सत्ताईस जून को मनाया जाता है और सतत विकास लक्ष्यों एस डी जी एस के कार्यान्वयन में इन उद्योगों के योगदान को मान्यता देने के लिए दिवस मनाया जाता है। आगे बात करें तो नब्बे प्रतिशत व्यवसाय है वो M S C M S M E से उत्पन्न होते हैं और दुनिया भर में जी डी पी में S M S M E जो है उसका योगदान है वो पचास प्रतिशत है। और आगे बात करें तो पीएम मोदी ने किया अहमदाबाद में जैन गार्डन का उद्घाटन किया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्ताईस जून दो हज़ार इक्कीस को Ahmedabad management association A M A में एक जैन गार्डन और केजान अकादमी का उद्घाटन करने के लिए गुजरात का दौरा किया था। और ए एम ए में जापान सूचना और अध्ययन केंद्र और गुजरात में Indo Japan friendship association I J F A का एक संयुक्त प्रयास जैन केजेन ए एम ए में जापानी कला, संस्कृति और परिदृश्य और वास्तुकला के कई तत्वों का प्रदर्शन करना चाहता है। श्रीजेश और दीपिका खेल रत्न के लिए नामित किए गए हैं। भारत के अनुभवी गोलकीपर पी आर श्रीजेश और पूर्व महिला टीम खिलाड़ी दीपिका को हॉकी इंडिया द्वारा दो हज़ार इक्कीस के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है। और टोक्यो ओलंपिक में जाने वाले भारतीय पुरुष टीम के उप कप्तान हरमनप्रीत सिंह और महिला टीम की सदस्य वंदना कटारिया को अर्जुन पुरस्कारों के लिए नामांकित किया है, किया गया है। और साथ ही आर पी सिन्हा को लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। आगे बात करें मनु की, तो सौरभ ने जीता है रजत पदक। सौरभ चौधरी और मनु भाकर की भारतीय जोड़ी ने छब्बीस जून दो हज़ार इक्कीस को क्रोएशिया के ओसिजेक में I S S F shooting विश्व कप में दस मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा में रजत पदक जीता है।
और वहीं बात करें वे स्वर्ण पदक के लिए खेले गए मैच में रूस की विटालिना बत्सारसेकिना और आर्टेम चेनोरसोव से हार गए। रूस वर्तमान में तीन स्वर्ण, तीन रजत और एक कांस्य पदक के साथ पदक तालिका में सबसे आगे है रूस, ठीक है। और आगे बात करें गुरिंदर वीर सिंह की, तो गुरिंदर वीर सिंह ने तोड़ा है सौ मीटर का रिकॉर्ड। पंजाब के गुरविंदर सिंह ने पटियाला में राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुषों की सौ मीटर की दौड़ में दस पॉइंट सत्ताईस सेकंड के रिकॉर्ड के साथ जीत हासिल की है। और पंजाब के लवप्रीत सिंह दस सैंतालीस सेकंड के समय के साथ दूसरे, जबकि ओडिशा की अमीय कुमार मलिक हैं वो दस पॉइंट उनपचास सेकंड के समय के साथ तीसरे स्थान पर रहे। मलिक के नाम दस पॉइंट छब्बीस सेकंड का राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी है। आगे बात करते हैं, टाटा स्टडी ने शुरू किया है पहला अभियान। E learning application Tata study ने अपना पहला अभियान शुरू किया है और ये मंच एक आदर्श स्कूल के बाद का कोच है जो छात्रों को स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल लर्निंग कॉन्सेप्ट को बनाने में मदद करता है। साथ ही टाटा स्टडी शुरू में सीबीएसई के छात्रों के लिए कक्षा एक से आठ के लिए उपलब्ध होगी और ये अगले दो महीने यानी जुलाई और अगस्त दो हज़ार इक्कीस में कक्षा नौ और दस के छात्रों के लिए अपनी सेवाओं के लिए विस्तार करेगा। नीरज चोपड़ा की बात करें तो कांस्य पदक जीता इन्होंने और भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने 26 जून 2021 को फिनलैंड में कुआटेना खेलों में कांस्य पदक जीता है। ये विश्व नंबर एक जर्मनी की जोहानसन वेटर और त्रिनिदाद और टोबेगो के टोबेगो के पूर्व ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता केरसोन वालकोट के बाद तीसरे स्थान पर हैं और नीरज चोपड़ा ने छियासी पॉइंट उन्यासी मीटर की दूरी पर भाला फेंका है और चोपड़ा का ये तीसरा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन था। आगे बात करें साजन प्रकाश की, तो साजन प्रकाश ने टोक्यो ओलंपिक के लिए किया क्वालिफाई। साजन प्रकाश आगामी टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय तैराक बन गए हैं। और साजन ने रोम में सेटे कोली ट्रॉफी में पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई में एक मिनट छप्पन पॉइंट अड़तीस सेकंड के समय में ये उपलब्धि हासिल की है और क्वालिफिकेशन कट ऑफ एक मिनट छप्पन पॉइंट अड़तालीस सेकंड का था। और टोक्यो ओलंपिक है वो तेईस जुलाई दो तेईस जुलाई से शुरू होगा और खेल आठ अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा, ठीक है। तो साथियों उम्मीद है कि जो हम करंट अफेयर लेकर आए थे साथियों सत्ताईस जून की, तो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी होगी, महसूस हुई होगी और इम्पोर्टेंट है भी सही साथियों। तो जल्दी जल्दी आप अपने करंट वीडियो को शेयर कर दीजिए साथियों। करंट वीडियो को शेयर करने के साथ आप इसे लाइक भी कर दीजिए और आप ही का चैनल है ये Kiran Online Study, इसको आप सब्सक्राइब कर दीजिए और राइट कॉर्नर में आपको घंटी का बटन दिखेगा साथियों, उसे ऑल नोटिफिकेशन पर रख दीजिए, ठीक है। तो साथियों आज का दिन शुभ बीते, इन्हीं शुभकामनाओं से धन्यवाद दोस्तों।